Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ कि PHARMA का HUB बनेगा INDIA, क्योंकि यहाँ पे जो गवर्नमेंट की डायरेक्शन है PHARMA के लिए, PHARMA सेक्टर के लिए काफी इंपॉर्टेंट डायरेक्शन है। यही बात है कि आपदा को अवसर में कन्वर्ट करने की बात जो प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने कही थी, उसी की डायरेक्शन में PHARMA सेक्टर जा रहा है। आपको यकीन नहीं होगा, लेकिन जिस तरीके से प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने पीपीई किट के बारे में बात करी थी कि INDIA के अंदर ना के बराबर बनती थी और आज की डेट में INDIA सेकंड नंबर का एक्सपोर्टर बन चुका है पीपीई किट का। INDIA में ही नहीं, बहुत मतलब ग्लोबल लेवल पे एक्सपोर्ट कर रहा है INDIA, INDIA के खपत के अलावा। तो आप सोचिए कि इस आपदा को अवसर में कन्वर्ट किया जा रहा है और इसी में जो PHARMA सेक्टर पिछले कुछ सालों में बिल्कुल आपने देखा होगा कि बड़े-बड़े स्टॉक्स जमीन पे लेट रहे थे, सब के सब रिवाइव कर रहे हैं, इस अपॉर्चुनिटी का फायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं। और ऐसी में एक जबरदस्त स्टॉक है जिसका मेजर काम तो एपीआई यानी कि एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स का है। जरा देखते हैं, INVESTMENT, INVESTMENT का मौका दिख रहा है। बहुत तेजी थी पिछले महीने PHARMA सेक्टर में और एक करेक्शन की रिक्वायरमेंट थी, और मैंने देखा कि पिछले महीने की तेजी के बाद हर स्टॉक में, पूरे के पूरे सेक्टर में एक करेक्शन आया और उस करेक्शन के बाद अब अगली रैली स्टार्ट होने लग गई है। कुछ स्टॉक में ऑलरेडी हो चुकी है, कुछ स्टॉक में वो रैली स्टार्ट होने की फेज में है जस्ट। तो चलिए बात करते हैं PHARMA सेक्टर के स्टॉक की। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूँ, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप बहुत सारी चीजें मिस कर रहे हो, तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि यहाँ पे हमने बात की थी रिलायंस इंडस्ट्रीज से भी बड़ा PHARMA सेक्टर के शेयर की, बायोटेक बायोकॉन के शेयर की, एचडीएफसी शेयर का जो प्रॉफिट के एस्टिमेट्स आए हैं उसकी, PHARMA में और भी सिप्ला की बात करी थी। तो देखिए आज हमारा मेजर रोल जो है PHARMA के एक एक स्टॉक को कवर करना है और वही हम कर भी रहे हैं और आपको डिटेल में बताने की कोशिश कर रहे हैं। अब फिलहाल हम PHARMA सेक्टर से एक बढ़िया शेयर को और लेके आए हैं आपके लिए। जरा देखिए शेयर को, जिसका नाम है Alkem Laboratories। जरा देखिए ये PHARMA मेजरली देखिए ग्लोबल ऑपरेशंस इसके हैं, manufacturing, development, API, pharmaceutical and nutraceutical products इसके हैं। आप देख सकते हो कि बड़ा शेयर, छोटा शेयर नहीं है, देखिए बड़ा शेयर। अगर आप PHARMA सेक्टर में अभी के टाइम पे देखोगे ना तो बहुत सारे शेयर्स ऐसे होंगे जो आपको दिखेंगे उनमें, क्योंकि भाई पिछले तीन चार सालों के अंदर बड़ी खतरनाक स्थिति PHARMA सेक्टर में बनी थी। तो आप देखोगे कि अधिकतर शेयर जिनमें गिरवी रखे हुए भी शेयर आपको दिखेंगे, प्रॉफिट भी कम दिख रहा होगा, इवन आपको गिरवी रखे शेयर के अलावा उधार भी बहुत ज़्यादा दिख रहा होगा। लेकिन हम जो यहाँ पे आपके लिए शेयर लेके आए, जरा इनको ध्यान से देखिए। कंपनी के ऊपर मात्र चौदह सौ करोड़ का डेट है, मार्केट कैपिटलाइजेशन तीस हजार करोड़ के पास है, करंट प्राइस चौबीस सौ पच्चीस सौ का है, पी रेशियो आपको काफी अट्रैक्टिव लग रहा होगा, बहुत ही जबरदस्त मैं कहूंगा। पीजी रेशियो देखिए टू पॉइंट टू एट का, लेकिन प्रॉफिट ग्रोथ पिछले कुछ टाइम में कमाई कम हुई तो प्रॉफिट ग्रोथ आपको कम दिख रहा है, सेल्स ग्रोथ चौदह से पंद्रह परसेंट का, लेकिन अब फ्यूचर बहुत ही सॉलिड दिख रहा है। आप देखते हैं प्रॉफिटेबिलिटी और रेवेन्यू को, प्रॉफिटेबिलिटी और रेवेन्यू की तरफ जब आपका ध्यान जाएगा आप कहोगे अरे वाह, ये देखिए किस तरीके से प्रॉफिटेबिलिटी ग्रो करी है। पिछले कुछ टाइम में थोड़ा सा स्टैग्नेंट सी हुई लग रही है देखिए, लेकिन फिर भी ओवरऑल ये रेवेन्यू किस तरीके से ग्रो किया है। प्रॉफिटेबिलिटी अगर आप देख सकते हो तो देखिए धीरे धीरे करके प्रॉफिटेबिलिटी में भी आपको ग्रोथ देखने को मिल रहा होगा, बहुत ही जबरदस्त। बीच में ये थोड़ा सा कमी देखने को मिली है, लेकिन फिर से वापस लाइन पे आता हुआ। अब आपको यार शेयर देखिए, शेयर का नाम अगर आपने अब तक नहीं देखा तो भाई पहले शेयर के नाम को देख लीजिए। हम बात कर रहे हैं Alkem लेबोरेटरीज लिमिटेड की, मैं फिर से कहूंगा Alkem लेबोरेटरीज। अब देखिए बात यह है कि हम तो PHARMA शेयर को कवर कर ही लेते, तो न्यूज सर्च करी तो मैंने अभी 19 मई को एंजल ब्रोकिंग ने इसका टारगेट दिया 3300 का। भाई ये टारगेट कहाँ से लेके आए, क्यों ये टारगेट देना, अगर आप देखोगे तो 2300, 2400 के लेवल से इन्होंने इसको 3300 का टारगेट दे दिया। बहुत ही बढ़िया बात, क्योंकि हम तो जब शेयर को देखते हैं तो टेक्निकल पर जाके समझने की कोशिश करते हैं फंडामेंटल देखने के बाद। हर किसी को पता है कि PHARMA शेयर ग्रोइंग है और आने वाले एक दो साल तक इसी का बोलबाला रहने वाला है, हर कोई जानता है, क्योंकि फार्मा सेक्टर में बहुत टाइम बाद जो है रिकवरी मुझे देखने को मिली है। मैं कहूँगा रिकवरी, जहाँ पे बड़े-बड़े शेयर्स जमीन पे लेटे हुए थे वो शेयर सो के जागते हुए नजर आ रहे हैं। बट Alkem लेबोरेटरीज के जरा शेयर को ध्यान से देखें, क्योंकि हम यहाँ पे आपको डिटेल में बताते हैं, मंथली से स्टार्ट करके वीकली, आवरली, डेली सब डिटेल बताने की कोशिश करता हूँ। और मेरा इंपॉर्टेंट पॉइंट हमेशा यही रहता है एक रिटेल इन्वेस्टर के लिए, भाई रिटेल इन्वेस्टर किन्हीं भी न्यूज में, बातों में ना फंसे। रिटेल इन्वेस्टर अपना दिमाग जिस दिन मार्केट में लगाने लग जाएगा, बेसिक अंडरस्टैंडिंग लगाने लग जाएगा, उस दिन रिटेल इन्वेस्टर मार्केट में कभी पैसा नहीं गवाएगा। क्योंकि retail investor 90% retail investor lose money in share market, क्योंकि वो अभी अपने, कभी अपने वो टिप के ऊपर विश्वास करेगा, वो कभी अपने मन से सोचता नहीं है, अपनी एनालिसिस करता नहीं है स्टॉक्स के बारे में, जस्ट न्यूज टिप इनके ऊपर काम करता है। जरा देखिए Alkem लेबोरेटरीज, अगर यहाँ पे देखिए स्टार्टिंग में 2016 में जब मार्केट के बाद ये करेक्शन था, और मेरा मानना हमेशा से रहेगा और हमेशा ही यही रहता है कि करेक्शन रिजॉल्व होने दीजिए तब एंट्री कीजिए, बॉटम पे पकड़ने की कोशिश मत कीजिए। अब देखिए करेक्शन आया, रिजॉल्व कहाँ पे हुआ करेक्शन, मैं स्टार्टिंग से इसीलिए बताता था कि आप इनको रिलेट कर पाए। देखिए करेक्शन रिजॉल्व हुआ, आपको एंट्री का मौका मिला, उसके बाद शेयर में क्या तेजी देखने को मिली, बढ़िया तेजी। सेकंड पॉइंट का तेजी का देखिए, जब भी जब भी किसी भी पॉइंट पे आप देखते हो कि ब्रेकआउट की सिचुएशन बन रही है और ब्रेकआउट के नियर आपको दिखता है क्या, किसी भी स्टॉक में आपको दिखता है अगर ब्रेकआउट के नियर इस तरीके से लायंस अटैक, अरे वाह मजा आ गया, अमेजिंग कहोगे आप, एंट्री का मौका सेकंड। फिर देखिए फिर से करेक्शन आया, और हर बार मैंने आपको कहा है कि भाई अगली रैली से पहले करेक्शन की रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि हैंड्स चेंज होंगे तभी शेयर भागने की कोशिश करेगा। देख सकते हो आप ये करेक्शन आया और देखिए कोई कहेगा इसको ये पुल बैक था, कोई ये देखिए करेक्शन था, तेजी करेक्शन रिजॉल्व हुआ तब एंट्री करी आपने और कहाँ तक शेयर गया। देखिए ये पॉइंट को देखिए, ये ऑलमोस्ट ये पॉइंट है 2400 का और एंट्री का मौका आपका कितना था 1700 के लेवल पे और कितने दो महीने के अंदर। इससे अच्छा रिटर्न और क्या होगा। और यहाँ पे मान लीजिए आपने एंट्री की होती 1300 पे और मान लीजिए मैक्सिमम नहीं तो आपने यहाँ पे प्रॉफिट बुक अगर किया होता तो 1700, तो ये कुछ ही महीनों के अंदर इतना बढ़िया प्रॉफिट। लेकिन उसके बाद फिर से करेक्शन आई और करेक्शन की बात जब भी होती है मंथली पे देखिए ये कैंडल को देखिए, ये करेक्शन थी, कैंडल कैंडल जो है जॉइंट आपके लिए अगर स्विंग ट्रेडिंग आप करते हो तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट मौका था जॉइंट हाई के बाद एंट्री लेने का। तेजी देखिए कहाँ तक गई है, चौबीस सौ पच्चीस सौ के लेवल पे। फिर बड़ी लंबी अपर शेडो मतलब रिस्क, रिस्क मतलब नीचे जा सकता है शेयर और नीचे गया शेयर, देखिए नीचे गया शेयर, करेक्शन आई और फिर से करेक्शन आई और वही रेंज ये देखिए सपोर्ट यहाँ पे लिया सोलह सौ सत्रह सौ की रेंज में। फिर से करेक्शन रिजॉल्व हुई और देखिए आप इन करेक्शन को रिजॉल्व होने को आपको समझना है कि कैसे करेक्शन रिजॉल्व हो रही है। तो करेक्शन कैसे रिजॉल्व हो रही है इन पॉइंट्स को ड्रॉ करते हुए देखिए, करेक्शन रिजॉल्व हुई, एंट्री का मौका है, शेयर ने भाग के बढ़िया जंप आपको दिया और मार्च के महीने में फिर से गिरावट आई, अप्रैल के महीने में फिर से जंप आया। इस तरीके से सिचुएशन चलती रही और अभी मैं आपको दिखाऊंगा वीकली चार्ट तो आपको पिक्चर होगी और क्लियर। जरा देखिए अब समझने की कोशिश कीजिए वीकली पे क्या सिचुएशन बन रही है करंट स्टेट में, क्योंकि अभी तो हमें करंट स्टेट की बात करनी है। वीकली पे अगर मैं मूविंग एवरेजेस की बात करूं तो 2050 का ऑलरेडी क्रॉस ओवर हो चुका है। देखिए सपोर्ट लिया 20 के बाद और इस बार जब मार्च की बड़ी गिरावट आई 2700 के लेवल से शेयर देखिए 1900 1800 के लेवल तक आ गया था। लेकिन ये क्या था, जितनी तेजी से नीचे आया उतनी तेजी से इसने बाउंस बैक कर लिया। एक जस्ट 50 के नीचे का स्लिप था और इवन आपने देखा होगा कि यहाँ पे क्रॉस भी नहीं बना, बियरिश क्रॉस नहीं बना वीकली पे। वीकली पे अभी भी स्ट्रेंथ जो है वो मौजूद है। आप देख सकते हो बड़ी कैंडल, छोटी कैंडल, तेजी। और यहाँ किस तरीके से 2900 के लेवल को यानी कि पिछले लेवल को भी पार करके चल दिया। और मैंने आपको पहले भी बताया कि किसी भी ब्रेकआउट के लिए सक्सेसफुल होना तभी है, अच्छी बात है जब वो एक करेक्शन के साथ चलता है, एक कंसोलिडेशन के साथ चलता है, अदरवाइज ब्रेकआउट सक्सेसफुल नहीं होता। ये देख सकते हो आप, ब्रेकआउट हुआ 2700 का, लेकिन सक्सेसफुल नहीं कहूंगा मैं इसको, क्योंकि हमें एक करेक्शन की रिक्वायरमेंट थी and we have the correction now. देखिए कितनी तेजी से शेयर गया, हजार रुपये चढ़ गया, लेकिन बिना किसी करेक्शन के, बिना किसी स्ट्रॉन्ग करेक्शन के। अब स्टॉक में आया है करेक्शन, ये करेक्शन इसी की रिक्वायरमेंट थी। Now you have a better chance, now you have a better entry point. अब ये करेक्शन देखिए धीरे धीरे रिजॉल्व होने का नाम ले रहा है, जो कि एक पॉजिटिविटी दिख रही है और पिछले वीक के कैंडल स्ट्रॉन्ग जॉइंट देखने को मिल रहा है। लेकिन अभी इसका हाई जब पार होगा तभी आपको एंट्री करनी है, पहले नहीं एंट्री करनी है। स्विंग ट्रेडर वीकली स्विंग जो ट्रेड कर रहे हैं एक्टिव हो जाइए, आपका स्टॉप लॉस आपके पास है, एंट्री की बस देरी है, देख सकते हैं आप। अब ये तो आपके पास रहा वीकली चार्ट, लेकिन डेली पे क्या कुछ कह रहा है देखिए। डेली पे अगर आप सिचुएशन देखते हो तो देखिए सिचुएशन को समझते हैं डेली पे। डेली पे सिचुएशन अगर मैं समझूं तो देखिए ये जब तेजी आई थी तब आपने देखा होगा कि फ्लैग पेनेंट बना, फिर से तेजी आई, फिलहाल बड़ी करेक्शन है। बड़ी करेक्शन के साथ साथ देखिए क्रॉस ऑलरेडी बन चुका है हमारा यहाँ पे, लेकिन अभी देखिए दोनों लाइनें चिपक रही हैं, इसीलिए मैं आपको कह रहा था कि आपको एंट्री करनी है तो ये हाई लेवल को पार करके 25 समथिंग का ये हाई लेवल है, इसको 25 20 का हाई लेवल है, इसको पार करने से पहले एंट्री मत करना, क्योंकि अगर यहाँ पे करेक्शन आती है और स्टॉक का प्राइस नीचे रहता है तो ये डेली का जो ये लाइंस अभी क्लोज आ रही है ये बियरिश क्रॉस में कन्वर्ट हो जाएंगी, जो कि आपके लिए रिस्की रहेगा। इसलिए इस लेवल के बाद ही एंट्री करना। देखिए 2520 का ये लेवल है। और बात करते हैं इसी स्टॉक के अब हम वी आवरली में। आवरली में पॉजिटिविटी आ चुकी है और ये क्रॉस बनने को तैयार है। इसका मतलब कि ये क्रॉस अगर बन जाएगा तो वो लाइन जो है अपने आप ही ऊपर की साइड मूव करने लग जाएंगी, क्योंकि ये करेक्शन था। इस करेक्शन में आप देखिए आवरली ने किस तरीके से रिएक्ट किया, काफ़ी बार बियरिश बुलिश क्रॉस बने, लेकिन अब जाके तेजी हल्का सा यहाँ पे पॉजिटिविटी देखने को मिल रही है, लेकिन आपका वो लेवल पार जरूर होना है। और जो लाइन्स 2050 की लाइंस आपने देखी है डेली पे, वो सेपरेट होनी जरूरी है, यानी कि वो बियरिश क्रॉस में कन्वर्ट हो, ऐसा नहीं होना चाहिए, अदरवाइज रिस्क आपके शेयर पे दिखेगा। वाइंड अप करता हूँ यहाँ पे वीडियो को, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। Thank you, thank you for watching the video.